हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghum hai kisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि यहां पर अब सीरियल के मेकर्स क्या दिखाना चाहते हैं ये किसी को समझ नहीं आ रहा है। क्योंकि देखो सीरियल को जो ऑफिशियली डेट बताई है सीरियल के मेकर्स ने कि वो 15-20 तारीख तक जो है कुछ लीप को लेकर आ जाएंगे। अब वो तो दूर जाते हुए नजर आ रही है क्योंकि सीरियल का क्लाइमैक्स अभी तक आया ही नहीं है, स्टार्ट ही नहीं हुआ है, तो इतनी जल्दी सीरियल को एक चैप्टर को एंड करना उनके लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है। वेल, दोस्तों जानेंगे आने वाले एपिसोड की अपडेट के बारे में कि क्या कुछ खास है आने वाले एपिसोड के अंदर, क्योंकि एक्सपेक्टेशन तो वैसे भी हमारी जो है सोच चुकी है सीरियल को लेकर, लेकिन बात करना जरूरी है। लेकिन उससे पहले बात करेंगे हम सीरियल से जुड़े सबसे बड़े और सबसे मेजर टॉपिक के ऊपर, जिसके ऊपर जो है अब तक कोई भी तरीके का इस चैनल पर मैंने बात नहीं की है, क्योंकि देखो ये चीज है बहुत ही कंट्रोवर्शियल और बिना सच जाने जो है इन सब चीजों के बारे में बोलना बहुत गलत हो जाता है। लेकिन कई दिनों से बहुत सारे कमेंट ये थे कि आखिरकार ayesha singh, ऐश्वर्या शर्मा और नील भट्ट के बीच में जो है आखिरकार मसला क्या है, तीनों के बीच में आखिरकार ऐसी क्या दुश्मनी हो गई है कि ये ऑफ स्क्रीन कभी साथ में नजर ही नहीं आते हैं। अब देखो दोस्तों यहां पर इसके बारे में अभी तक मैंने इसलिए कुछ नहीं बोला क्योंकि यहां पर ऑफिशियली कुछ भी ऐसा आउट हुआ ही नहीं कभी कि उनके बीच में कोई लड़ाई झगड़ा है। अब दोस्तों यहां पर उनकी कोल्ड वॉर की बातें हमेशा से चलती आई है, इसको भी हम झुटला नहीं सकते हैं। लेकिन हाल ही में ऐश्वर्या शर्मा ने ayesha singh को अनफॉलो कर दिया, ayesha singh भी कमाल की हैं, उन्होंने भी वापस जाकर ऐश्वर्या शर्मा को अनफॉलो कर दिया और ऐसे में यहाँ पर ऑफिशियली ये आउट हो गया कि दोनों के बीच में अनबन तो है। और यहीं पर लाइव जब इंस्टाग्राम पर ayesha singh आई थी तो जब उन्हें किसी ने बोला था कि आप नील भट्ट के साथ जो है रील बनाइए, तो उन्होंने साफ एक शब्द में बोल दिया इट्स इम्पॉसिबल. आगे बढ़ते हैं और
नील सर के साथ रील बनाइए, दैट इज़ नॉट पॉसिबल. और बताइए।
कि ये उन्होंने इनडायरेक्टली कह दिया, डायरेक्टली कह दिया, इनडायरेक्टली भी नहीं कहूंगा कि नील भट्ट के साथ जो है उनका ऑफ स्क्रीन कोई लेना देना, कोई दोस्ती, कोई आ, भाई बहन वाला कोई रिश्ता उनके बीच में नहीं है। ऐसे में दोस्तों यहां पर आखिरकार इनके बीच में एक कोल्ड वॉर की शुरुआत हुई कैसे और इसका क्या रीजन हो सकता है, ये इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। अब सबसे पहले दोस्तों जब सीरियल स्टार्ट हुआ था तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज निकल कर आ रही है, आप लोग सोशल मीडिया पे जो देख रहे हैं वो यही है, क्योंकि देखो मैं भी जब वीडियो बनाता हूं तो खुद के सोर्सेज होते हैं, कुछ अलग चीजें होती हैं एंड उसके बाद सोशल मीडिया की नॉलेज भी बहुत जरूरी है कि भाई वहां क्या चल रहा है। तो सोशल मीडिया पर देखने पर आपको ये लगेगा कि सीरियल के अंदर ऐश्वर्या शर्मा को कहा गया था कि आपका इंपॉर्टेंट पॉजिटिव रोल होगा, लेकिन बाद में ayesha singh को हाईलाइट कर दिया गया, इसलिए उनको गुस्सा आ गया और उनके बीच में कोल्ड वॉर शुरू हो गई। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। आप सभी को बता दूं कि हर एक किरदार से जो है पहले ऑफिशियली कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग होती है, जिसमें उनके किरदार को लेकर कितने भी मॉड्यूलेशन हो सकते हैं ये सीरियल के मेकर्स ऑलरेडी डिसाइड कर लेते हैं।
क्योंकि कल को कोई भी एक्टर ऐसा कह देगा कि नहीं मुझे ये सीन पसंद नहीं आया, मैं तो करूंगा नहीं, तो सीरियल के मेकर्स बेचारे क्या करेंगे। तो ये चीज़ तो भूल जाइए कि रोल को लेकर दोनों के बीच में लड़ाई हुई है, क्योंकि ऐश्वर्या शर्मा ने भी स्क्रीन उतनी ही कवर की है जितनी Ayesha singh ने की है, बस वो नेगेटिव किरदार कर रही थी तो वो लोगों की आंखों में खटक रही थी। और इसी के साथ ही सोशल मीडिया पर भी वो नील भट्ट के साथ ज़्यादा एक्टिव थी तो लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आया। बात कर लेते हैं दोस्तों Ayesha singh की तरफ से कि आखिरकार क्या चीज़ है। तो दोस्तों आप लोग अगर गौर करेंगे तो Ayesha singh ने जो है हमेशा ही उनका सपोर्ट किया है, अब वो चाहे सीरियल हो चाहे कुछ और क्यों ना हो। अब यहां पर इसका सबसे बड़ा एग्जांपल अगर हम लोग ले, अगर हम लोग देखें ऑफिशियली, मैं ऐसी कोई चीज नहीं बोल रहा हूं जो मन गणित है या मेरे मन से बोल रहा हूं, ये अफवाहें हैं, मैं आपको फैक्ट गिनवा रहा हूं खाली। Ayesha singh ने जो है यहां पर स्मार्ट जोड़ी में जब दोनों वो जो हस्बैंड वाइफ हैं आयशा ऐश्वर्या शर्मा और नील भट्ट, जब वो दोनों गए थे तो Ayesha singh ने उनकी जोड़ी तक को प्रोमो के जरिए प्रमोट किया था। अब ऐसे में वो सीरियल का पार्ट नहीं था, लेकिन उन्होंने फिर भी दोनों की जोड़ी को प्रमोट किया था और दोनों को शुभकामनाएं दी थी उनके नए शो इस रियलिटी शो स्मार्ट जोड़ी के लिए। यानी कि ये कहें कि Ayesha singh की तरफ से जो, जो है हमेशा ही एक कोशिश रही है कि उन दोनों को प्रमोट किया जाए, एंड ऐसी कोई बात निकलकर सामने नहीं आई कि उनकी उनके साथ दुश्मनी है, और अनफॉलो भी उन्होंने अभी कुछ ही समय पहले ही किया है। बात कर लेते हैं ऐश्वर्या शर्मा की तरफ से। तो दोस्तों ऐश्वर्या शर्मा ने भी बहुत टाइम तक जो है लगातार Ayesha singh के साथ तस्वीरें जो है लगातार अपलोड की है। उन्होंने Ayesha singh को एक अच्छे दोस्त की तरह ट्रीट किया है और इसकी कई तस्वीरें सामने आती है। अब सोशल मीडिया पर देखने पर तो यही लगता है कि बहुत अच्छी तस्वीरें हैं, दोनों बहुत ही क्लोज फ्रेंड होंगे। यहां तक कि जब तक सम्राट की कहानी में था तब तक Ayesha singh और ऐश्वर्या शर्मा के बीच में अच्छी दोस्ती हमें सोशल मीडिया पर देखने को मिल रही थी, तस्वीरें स्टोरी वगैरह पोस्ट हो रही थी। अब ये रीजन हो सकता है जब चारों कलाकार साथ में कर रहे हैं तो उनके बीच में दोस्ती क्यों ना हो भला। अब ऐसे में दोस्तों कोल्ड वॉर की शुरुआत कहां से हुई अभी तक देखो रहस्य ही बना हुआ है। एक रीजन जो ऑफिशियली आप लोग, ऑफिशियल तो नहीं कहूंगा लेकिन सोशल मीडिया पर फैला हुआ है, चारों तरफ आप लोग देख पा रहे हैं, वो है सीरियल के रोल को लेकर कि ऐश्वर्या शर्मा को रोल कम दिया, Ayesha singh बहुत ज्यादा हिट हो गई, तो उनके बीच में कोल्ड वॉर की शुरुआत हो गई। लेकिन दोस्तों मैं यहां पर अपने पर्सनल ओपिनियन की बात करूं कि मुझे क्या लगता है यहां पर, तो दोस्तों बता दूं ये मेरा ओपिनियन है, I don't think so कि आप लोग इससे रिलेट करेंगे नहीं करेंगे, आपको समझ आएगा या नहीं आएगा, बट मेरा ओपिनियन ये है कि यहां पर नील भट्ट को लेकर जो है यहां पर उनके बीच में शायद कोई चीज हुई हो, अनबन हुई हो, या फिर सीरियल के अंदर जो किरदार है जिसके कारण ऐश्वर्या शर्मा को जो है बहुत नेगेटिविटी झेलनी पड़ी, शायद इसी का जो है रीजन ये रहा होगा कि ऐश्वर्या शर्मा को जो ट्रोल किया गया, बेहिसाब ट्रोल किया गया, यही रीजन है कि ऐश्वर्या शर्मा और Ayesha singh के बीच में कोल्ड वॉर की शुरुआत हुई। क्योंकि यहाँ पर ऑफ स्क्रीन भी रियल लाइफ भी ऐश्वर्या शर्मा को जो है लोग विलेन मानने लगे थे और Ayesha singh को जो है मसीहा मानने लगे थे, क्योंकि उनका किरदार भी कुछ ऐसा ही था। तो ये रीजन हो सकता है कि दोनों किरदारों के बीच में अनबन हुई हो रोल को लेकर। बाद में स्टार्टिंग में विलेन के तौर पर ऐश्वर्या शर्मा को कोई नाराजगी नहीं थी, ना तो सीरियल के मेकर्स से ना ही Ayesha singh से, ये भी कंफर्म है। अब चलिए दोस्तों आने वाले एपिसोड के बारे में बात करते हैं, क्योंकि वैसे भी काफी ज्यादा बात जो है इस टॉपिक पे खिंच गई है और इसका कोई हल नहीं है, इसका कोई ऑफिशियल रीजन नहीं है और ना ही लगता है मुझे कभी सामने आएगा।
अब चलिए कहानी की ओर बढ़ जाते हैं। तो आने वाले एपिसोड में पैरालिसिस हो चुका है यहाँ पर पूरी तरीके से सत्या को, और यहाँ पर बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि इसकी फिर से नौटंकी शुरू हो गई, हमें तो लग रहा है नाटक कर रहा है। अब देखो यहाँ पर सत्या तो नाटक कर सकता था, लेकिन डॉक्टर सुरवासे पर तो हम विश्वास कर ही सकते हैं कि वो बंदा आखिरकार झूठ क्यों बोलेगा। अब ऐसे में सत्या भी डॉक्टर है, गलत रिपोर्ट वगैरह भी इंतजाम वो कर सकता है, ये भी कंफर्म है। अब ऐसे में दोस्तों देखो सत्या के किरदार को लेकर मैं आपको बता दूं कि सत्या के किरदार का एंड जो है उसी वक्त हो गया था जब यहां पर उसका एक्सीडेंट कहानी के अंदर दिखाया गया था। लेकिन दोस्तों यहां पर कहानी में सीरियल के मेकर्स को एक ऐसे पॉइंट की जरूरत थी जो सई और विराट को कुछ दिन और दूर रख सके। तो यहां पर उन्होंने अपना फेयरवेल अनाउंस भी कर दिया था, उसके बावजूद उन्हें वापस बुलाया और उनसे शूटिंग अभी तक जारी करवाई है। यानी कि ये कहें कि सीरियल के मेकर्स जो है बस कुछ वक्त तक और सीरियल को खींचना चाह रहे हैं, सई और विराट को दूर रखना चाह रहे हैं और उसके बाद वो उनका रीयूनियन दिखाने वाले हैं। यानी कि ये कहें कि सत्या कितने भी चाल साजिशें अच्छी बुरी कर ले, वो कुछ काम नहीं आने वाली है। यहाँ पर बस वो सीरियल को फिलहाल खींचने का काम कर रहा है और सीरियल के मेकर्स को एंडिंग चाहिए, कैसे भी कर कर बहुत अच्छी एंडिंग चाहिए। लेकिन यहाँ पर तब तक वो सीरियल को खींचेंगे तब तक कोई उनकी ऑफिशियल स्टार कास्ट पूरी तरीके से कंफर्म नहीं हो जाती। और हर रोज आप देख रहे हैं कि अलग अलग चीजें जो हैं यहाँ पर निकल कर सामने आती रहती है और अलग अलग किरदारों का नाम सामने आ रहा है। तो दोस्तों यही रीजन है कि अब तक कहानी को खींचा जा रहा है और कोई कंक्लूजन निकल कर सामने नहीं आ रहा है कि सीरियल के मेकर्स चाहते क्या है। वेल दोस्तों आप लोग बताइए कितने ज्यादा एक्साइटेड है आने वाले एपिसोड को लेकर। एंड यस ये बताइए कि मुझे सबसे पहले तो कि आपको क्या लगता है ऐश्वर्या शर्मा और Ayesha singh के बीच में स्क्वाड वर्क का रीजन क्या है और नील भट्ट के इसमें क्या हिस्सेदारी है कि वो भी इसमें बीच में फंस गए हैं। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। कोई सवाल इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।